जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं न्यूक्लियोफाइल का दूसरा पार्ट, जिसमें हम लोग जानेंगे ambident न्यूक्लियोफाइल के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। The anionic nucleophile which has two nucleophilic और donor sites, example nitrate ion, cyanide ion, isocyanide, thiocyanate, amide ion, phenoxide ion etcetera. बच्चों कोई भी ऐसा न्यूक्लियोफाइल जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है और ये नेगेटिवली चार्ज न्यूक्लियोफाइल जो होगा, जब इसके अंदर दो डोनर साइट होंगे तो ये कहलाएगा हमारा ambident न्यूक्लियोफाइल। एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल आपको दिखाए हुए हैं हर एक के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, क्लियर है, और यहाँ पर इन सब एनायनिक न्यूक्लियोफाइल के अंदर दो डोनर एटम होंगे, दोनों ही इलेक्ट्रॉन दे पाएंगे, जिसकी वजह से ये एम्बाइडेंट कहलाएंगे। आइए अब लेते हैं रीजन ऑफ एम्बाइडेंट नेचर। भाई वो कौन सी वजह है जिसकी वजह से हमारे जो न्यूक्लियोफाइल हैं वो एम्बाइडेंट बन जाते हैं। एम्बाइडेंट नेचर और two nucleophilic donor sites is due to delocalization of negative charges over two different atoms under resonance effect. बच्चों होता क्या है कि जब किसी एनायनिक न्यूक्लियोफाइल के अंदर नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस की वजह से दो अलग-अलग एटम पर जाता है, दो अलग-अलग एटम पर लोकेट होता है, जिसकी वजह से इसके अंदर दोनों ही एटम डोनर साइट की तरह बिहेव करने लगते हैं। और जब इसके अंदर दो डोनर एटम होंगे तो ऐसा न्यूक्लियोफाइल क्या कहलाएगा जी? बिल्कुल सही, ambident न्यूक्लियोफाइल। तो आइए देखते हैं कैसे क्या होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम लोगों ने एग्जाम्पल लिया है साइनाइड आयन का। साइनाइड आयन में जो नेगेटिव चार्ज है वो कार्बन के ऊपर लोकेट है। रेजोनेंस की वजह से ये चार्ज जो आप देख पा रहे हैं घूमकर चला जाता है किसके ऊपर, नाइट्रोजन के ऊपर। तो अब ये जो हमारा यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल होगा इसका नाम होगा आइसोसाइनाइड। अब अगर यहाँ पर ये वाला जो हमारा न्यूक्लियोफाइल है नाइट्रोजन के थ्रू हमारा बॉन्डिंग करता है तो ये कहलाएगा आइसोसाइनाइड, और अगर यहाँ पर डोनर कौन होगा, कार्बन, तब कहलाएगा ये साइनाइड आयन। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने दो न्यूक्लियोफाइल लिए हुए हैं। पहले की बात करें एस सी एन, तो एस सी एन का नाम है हमारा आइसोथायोसाइनेट आयन। यहाँ पे जो नेगेटिव चार्ज है वो एन के ऊपर लोकेट है, रेजोनेंस की वजह से ये चार्ज जो है डिस्पर्स होगा और दूसरे एटम पर जाकर लोकेट करेगा, रुकेगा। तो यहाँ पे ये जो चार्ज है नाइट्रोजन का ये सल्फर पर चला जाता है, जिससे ये दिखाई देगा कुछ ऐसा S C N minus clear हुआ, और इसका नाम होगा थायोसाइनेट आयन। तो अगर यहाँ पर डोनर एटम सल्फर है तो बॉन्डिंग जो है वो सल्फर के थ्रू होगी, तब ये थायोसाइनेट के कंपाउंड कहलाएगा। लेकिन अगर हमारा न्यूक्लियोफाइल में नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन देने वाला है तब ये आइसोथायोसाइनेट आयन कहलाएगा। कुल मिला के आप देख सकते हैं यहाँ पे दो डोनर एटम है, नाइट्रोजन और सल्फर।
इसलिए कैसा होगा ये एम्बाइडेंट। अब यहाँ पे राइट साइड में देखिए फिनोक्साइड आयन दिया हुआ है जी। फिनोक्साइड आयन में आप देख सकते हैं कि जो नेगेटिव चार्ज है वो किसके ऊपर लोकेट है, वो ऑक्सीजन के ऊपर लोकेट है। लेकिन रेजोनेंस की वजह से ये यहाँ पर भी तो रहता ही रहता है, लेकिन ये रिंग के कार्बन पे के ऊपर भी रहता है। तो कुल मिला के इस वाले एनायनिक न्यूक्लियोफाइल के अंदर बताइए कितने डोनर एटम होंगे, ऑक्सीजन और एक रिंग का कार्बन। तो आप ही बताइए ऐसा न्यूक्लियोफाइल जिसके अंदर दो डोनर एटम होते हैं क्या कहलाएगा, एम्बाइडेंट। तो फिनोक्साइड आयन भी हमारा ambident न्यूक्लियोफाइल ही होगा। अगला आप देख सकते हैं एमाइड आयन के अंदर जो नेगेटिव चार्ज है यहाँ पर नाइट्रोजन के ऊपर दिखाई दे रहा है, रेजोनेंस की वजह से डिस्पर्स होकर ये ऑक्सीजन पे चला जाता है, तब ये कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। तो एमाइड आयन के अंदर या फिर एमाइड आयन न्यूक्लियोफाइल के अंदर आप देख सकते हैं दो डोनर एटम होंगे, एक नाइट्रोजन और एक ऑक्सीजन, इसलिए कहलाता है ये एम्बाइड। तीसरा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने इनोलेट आयन लिया हुआ है। इनोलेट आयन में रेजोनेंस की वजह से दो डोनर एटम होंगे, एक हमारा ऑक्सीजन दूसरा हमारा कार्बन, इसलिए ये भी ambident न्यूक्लियोफाइल का एक अलग एग्जाम्पल है। How resonance affects nucleophilicity. अब बात करते हैं कि रेजोनेंस की वजह से हमारे न्यूक्लियोफाइल के अंदर न्यूक्लियोफिलिसिटी पे क्या असर पड़ता है, कैसे हमारे दो एटम डोनर एटम बन जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमने लिया हुआ है इनोलेट एनायन। तो आप यहाँ पे देखिए कि यहाँ पर जो नेगेटिव चार्ज है वो कार्बन के ऊपर लोकेट है, लेकिन ये जो नेगेटिव चार्ज है it is a part of conjugation और रेजोनेंस। तो रेजोनेंस की वजह से ये नेगेटिव चार्ज जो डिस्पर्स होगा कुछ इस तरीके से। आप जानते हैं ऑक्सीजन बीइंग इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रॉन को पाई इलेक्ट्रॉन को अपने रोटेट करेगा, सेम टाइम यहाँ से नेगेटिव चार्ज है वो यहाँ पर आ जाएगा, तो ये सिंगल बॉन्ड बन जाएगा डबल, और ये डबल जो हो जाए वो हो जाएगा सिंगल। तो ऑक्सीजन ने अपने यहाँ पे पाई इलेक्ट्रॉन लिए हैं तो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आपको दिखाई दे रहा है और ये बॉन्ड डबल हो गया है। उसके बाद क्या होगा कि आप देखिए यहाँ पर जो डबल बॉन्ड है और ये जो आप नेगेटिव चार्ज देख रहे हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन देख रहे हैं जो ऑक्सीजन के ऊपर है, ये भी कॉन्जुगेशन में, जिसकी वजह से नेगेटिव चार्ज है वो लगातार घूमता रहता है। घूमने की वजह से ये वापस आएगा और वापस आएगा तो ये स्ट्रक्चर फिर से पहले वाले में कन्वर्ट हो जाएगा। तो कैनोनिकल फॉर्म है, दोनों एक दूसरे में इंटर कन्वर्टेबल होते हैं, घूमता रहता है, चार्ज डिस्पर्स होता रहता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये है इन दोनों कैनोनिकल फॉर्म का रेजोनेंस हाइब्रिड। तो इस रेजोनेंस हाइब्रिड के अंदर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे ब्रोकन लाइन दिखाया हुआ है। ब्रोकन लाइन का मतलब है कि ये बॉन्ड जो है डिसलोकेट है, delocalisation of pi electron density है। पाई बॉन्ड ना तो कार्बन कार्बन के बीच है और ना ही कार्बन ऑक्सीजन के बीच है। ये हमारा जो है वन एंड हाफ बॉन्ड है। रेजोनेंस की वजह से ये पाई बॉन्ड जो है ये लगातार घूमता रहता है ऑक्सीजन और कार्बन के बीच। क्या ये आपको क्लियर है? और नेगेटिव चार्ज जो है वो फिक्स नहीं है, वो भी हमारा घूम रहा है कार्बन और ऑक्सीजन के बीच। क्लियर हो रहा है आपको? तो इस हाइब्रिड से क्लियर हो गया है कि कुल मिला के अगर देखा जाए तो यहाँ पर दो डोनर एटम है रेजोनेंस की वजह से, एक हमारा ऑक्सीजन और दूसरा हमारा कार्बन। और ऐसा न्यूक्लियोफाइल जिसके अंदर दो डोनर एटम होंगे वो ही होगा हमारा एम्बाइडेंट। तो एम्बाइडेंट बनाया है किसने? रेजोनेंस ने, बोलिएगा नहीं।
अब नेक्स्ट लेते हैं effect of ambident nature in reaction. अगर किसी रिएक्शन के अंदर आपका न्यूक्लियोफाइल एम्बाइडेंट टाइप का आपने ले लिया है तो क्या होगा? Attack from two different sites in ambident nucleophile can often result in the formation of more than one product. ध्यान रखिएगा, अगर किसी भी केमिकल रिएक्शंस के अंदर, किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन के अंदर अगर आपका एम्बाइडेंट न्यूक्लियोफाइल है तो उसके अंदर दो डोनर एटम होंगे और दोनों ही साइड से दोनों ही एटम अपने इलेक्ट्रॉन पेयर देंगे, और जब दो डोनर एटम अपने अपने इलेक्ट्रॉन देंगे बारी बारी से, तो कुल मिला के उस रिएक्शन में आपको एक नहीं दो प्रोडक्ट मिलेंगे। एग्जाम्पल से क्लियर करेंगे हम। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने आर एक्स का रिएक्शन कराया एच सी एन माइनस से। आप जानते हैं एच सी एन माइनस जो है ये एनायनिक न्यूक्लियोफाइल एग्जाम्पल है हमारा एम्बाइडेंट न्यूक्लियोफाइल का। तो यहाँ पे दो रिएक्शन, दो रूट हमने यहाँ पे जनरेट किए हुए हैं, आपको क्लियर हो रहा होगा। तो पहले वाले हमने लिया है वाया एन साइट की अगर हमारा ये वाला नाइट्रोजन हमारा डोनर एटम होगा तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जाएंगे, और जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो एन का बॉन्ड बनेगा कार्बन के साथ यानी कि आर के साथ, और प्रोडक्ट आपको आर एन सी एस कुछ ऐसा बनता दिखाई देगा, नाम होगा एल्काइल आइसोथायोसाइनेट। आपको बताया था कि जब नाइट्रोजन के थ्रू बॉन्डिंग होगी तो उसका नाम आइसोथायोसाइनेट होता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो बॉन्डिंग हो रही है आर एक्स के साथ में, यहाँ पे जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है वो सल्फर कर रहा है, तो सल्फर बन गया है हमारा इस बार डोनर एटम, तो वाया एस साइट लिखा हुआ है, और जब सल्फर इलेक्ट्रॉन देगा तो बॉन्डिंग भी सल्फर के थ्रू ही होगी, इसलिए प्रोडक्ट बना है आर एस सी एन और इसका नाम होगा एल्काइल थायोसाइनेट। तो आप देखिए रिएक्शन में आप एक ही आपका रिएजेंट है यहाँ पे, क्लियर है एस सी एन माइनस, लेकिन एस सी एन एक ही रिएजेंट ने रिएक्शन के अंदर दो प्रोडक्ट बना दिए हैं। रीजन क्या है कि जो आपका रिएजेंट था, जो आपका न्यूक्लियोफाइल था भैया जी, वो एम्बाइडेंट था, वो एक नहीं था, एक की फॉर्म में दो थे, वो छिपे हुए दो दुश्मन थे और दोनों ने रिएक्शन किया और आपके सबस्ट्रेट से बना दिए हैं दो प्रोडक्ट। तो ध्यान रखिएगा, आज हमने जाना ambident न्यूक्लियोफाइल। Ambident न्यूक्लियोफाइल में हमने जाना कि कोई भी ऐसा नेगेटिवली चार्ज न्यूक्लियोफाइल जिसके अंदर रेजोनेंस की वजह से नेगेटिव चार्ज दो एटम पर घूमता है और दोनों ही एटम डोनर एटम बन जाते हैं, तो ऐसा नेगेटिवली चार्ज न्यूक्लियोफाइल जिसके अंदर दो डोनर साइट्स होती हैं, दो न्यूक्लियोफिलिक सेंटर होते हैं, वो कहलाता है ambident nucleophile. Ambident nucleophile बनाता है रेजोनेंस, और सर रेजोनेंस की वजह से दो डोनर साइट होंगे और रिएक्शन के अगर अंदर आपने एम्बाइडेंट न्यूक्लियोफाइल ले लिया है तो प्रोडक्ट एक नहीं दो बनेंगे। क्या ये आपको क्लियर है? तो बच्चों आज इतना ही रखते हैं। जय हिंद।